दोस्तों नमस्कार, एन सी ई आर टी गणित कक्षा दसवीं में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम प्रश्नावली पाँच दशमलव दो के प्रश्न संख्या तीन को देखने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को पर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलते रहे। तो आइए प्रश्न संख्या तीन का है देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तीन दिया गया है, निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में रिक्त खानों बॉक्स में बॉक्स के पदों को ज्ञात कीजिए। यहाँ पे कुछ खाली स्थान दिया गया है और उसमें हमें ज्ञात संख्या लाना है, जो यहाँ पे होगा उसे पुट करना है, ठीक है। तो चलिए भाग संख्या एक को पहले लिख लेते हैं। भाग संख्या एक, ठीक है, भाग संख्या एक में दिया गया है दो बॉक्स छब्बीस, ठीक है। इसे हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे पहले जो दिया गया है इसे हम लिख लेते हैं, ठीक है। लिखेंगे सॉल्व, दिया गया है, दिया गया है, क्या दिया गया है, ए बराबर दिया गया है टू, ए वन लिख देते हैं, ए बराबर टू, ए टू बराबर हमें बॉक्स दिया गया है यानी कि इसका मान निकालना है तो वाट लिख देंगे, और ए थ्री का मान दिया गया है छब्बीस, ठीक है। तो देखिए हम ए थ्री से चलेंगे, ए थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस ए थ्री को हम लिख सकते हैं ए प्लस टू डी, और ए थ्री का मान कितना दिया गया है छब्बीस, और हमें यहाँ पे ए का मान ज्ञात है टू, तो हम ए थ्री के जगह पे ए के जगह पे टू पुट कर देंगे, तो ए का मान टू है प्लस टू डी बराबर छब्बीस, ठीक है। अब हम इस दो को इस साइड लेकर चले जाएंगे, ठीक है। तो टू डी बराबर हो जाएगा, ये प्लस में है माइनस में चले जाएगा, छब्बीस माइनस दो, ठीक है, बराबर टू डी बराबर छब्बीस में से दो जाएगा तो ये आएगा चौबीस, और इसलिए इसलिए डी बराबर चौबीस बट्टे दो इज इक्वल टू बारह, ठीक है। डी का मान हमारा बारह आ गया है, तो अब हम ए बी सी कुछ भी निकाल सकते हैं, A one A five A six कुछ भी। तो हमें ए, ए टू चाहिए, तो आइए ए टू बराबर लिख लेते हैं। तो ए टू बराबर क्या होता है, A plus D, A plus D, और ए का वैल्यू टू है और डी का वैल्यू हमने बारह निकाला है, तो बारह में दो को जोड़ देंगे तो चौदह, चौदह आ जाएगा, ठीक है। आंसर यही हो जाएगा हमारा आंसर। तो यहाँ पे जो खाली स्थान था हम उसमें लिख देते हैं चौदह, ठीक है। अब चलिए भाग संख्या दो की ओर चलते हैं। भाग दो में हमें दिया गया है खाली स्थान तेरह, खाली स्थान और तीन, ठीक है। तो आइए इसे लिख लेते हैं। तो जो दिया गया है हमने इसे लिख लिया है, आइए इसे सॉल्व कर लेते हैं। लिखेंगे सॉल्व, ठीक है। देखिए यहाँ पे खाली स्थान दिया गया है यानी कि ए वन हमें पता नहीं है, तो लिखेंगे ए वन बराबर वाट, ठीक है। फिर यहाँ पे ए टू दिया गया है तेरह, ए टू बराबर तेरह। फिर यहाँ पे ए थ्री नहीं दिया गया है तो ए थ्री बराबर लिख देंगे वाट। और यहाँ पे ए वन ए फोर दिया गया है, ठीक है, ए फोर बराबर दिया गया है थ्री, ठीक है। तो हम देखिए यहाँ पे ए फोर और ए थ्री को क्या लिख सकते हैं, ए टू दिया गया है तो ए फोर को हम क्या लिख सकते हैं, ए फोर बराबर लिख सकते हैं ए प्लस थ्री डी, और ए फोर का मान कितना दिया गया है, थ्री दिया गया है, ठीक है, इतना लिख सकते हैं। और हम इसको हम समीकरण एक मान लेते हैं। और ए टू को हम क्या लिख सकते हैं, ए टू बराबर ए प्लस डी लिख सकते हैं बराबर तेरह। इसे हम समीकरण दो, यहाँ पे तेरह दिया गया है ए टू का मान, ठीक है। तो देखिए अब हम इसे विलोपन विधि से बना सकते हैं, ठीक है। अगर आपको विलोपन विधि नहीं आता है तो हमने पिछले वीडियो में बता चुके हैं, आप एम डब्ल्यू के प्ले लिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे यहाँ पे, नहीं तो आप समीकरण दो में से समीकरण एक को घटा भी सकते हैं, ठीक है। तो आइए हम यहाँ पे समीकरण दो में से समीकरण एक को घटा लेते हैं। लिखेंगे अब समीकरण दो माइनस समीकरण एक, ठीक है। तो दो क्या है, समीकरण दो क्या है, A plus A plus D बराबर तेरह, ठीक है। यह है समीकरण दो। और समीकरण एक क्या है, ए प्लस थ्री डी बराबर थ्री, ठीक है। और इसे क्या करेंगे, घटाएंगे। तो देखिए यहाँ पे प्लस प्लस है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ भी माइनस हो जाएगा और यहाँ भी माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो ये माइनस प्लस कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे कितना है, माइनस का तीन डी है और प्लस का एक डी है, तो क्या बच जाएगा, माइनस का दो डी बराबर यहाँ पे माइनस का तीन है और प्लस का तेरह है तो हो जाएगा प्लस का दस, ठीक है। तो डी बराबर क्या हो जाएगा, डी बराबर हो जाएगा दस बटे दस बटे दो, ठीक है, माइनस दो होगा। तो माइनस दो को हम नीचे में नहीं लिख सकते हैं, ऊपर में लिखेंगे तो इसे लिख देंगे, यहाँ पे हो जाएगा तो माइनस, यहाँ पे प्लस हो जाएगा तो ये हो जाएगा, कट जाएगा तो माइनस फाइव आ जाएगा, तो माइनस फाइव आ गया, किसका मान, डी का मान, ठीक है। अब हम इसे ए टू और ए थ्री का मान निकाल सकते हैं, ए वन और ए थ्री का मान निकाल सकते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे यहाँ पे डी का मान तो फाइव निकल गया, तो अब हमें निकालना क्या है, पहले ए वन निकालना है, ठीक है। तो ए वन बराबर क्या होता है, ए टू माइनस डी, ठीक है। तो देखिए ए टू का मान कितना है, ए टू का मान तेरह है, तेरह माइनस कितना करना है, माइनस डी करना है, डी का मान माइनस फाइव है। तो देखिए तेरह और माइनस माइनस प्लस का पाँच बराबर कितना हो जाएगा, अठारह, ठीक है। तो पहला वाला बॉक्स में क्या हो जाएगा हमारा आंसर, अठारह, ठीक है। अब देखिए ए थ्री निकालना है तो ए थ्री बराबर क्या होता है, A plus two D, A plus two D. A का मान कितना है, ए का मान कितना निकला अभी, अठारह निकला है, ठीक है, अठारह प्लस टू इंटू डी का मान कितना है, फाइव माइनस फाइव। तो देखिए यहाँ पे अठारह और यहाँ पे दो को पाँच से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का दस। तो देखिए अठारह में से दस गया तो क्या बचेगा, आठ, यही हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे आठ, ठीक है। अब चलिए भाग दो बन चुका है, भाग थ्री की ओर चलते हैं।
भाग संख्या तीन दिया गया पाँच, खाली स्थान खाली स्थान और नौ पूर्णांक एक बटे दो, ठीक है। तो आइए इसे हम लिख लेते हैं। तो भाग संख्या तीन को हमने लिख लिया है, अब इसमें जो इसे सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो लिखेंगे सॉल्व, लिखेंगे दिया गया है, दिया है, क्या दिया गया है, ए बराबर दिया गया है, ए वन बराबर दिया गया है फाइव, ए टू बराबर बोल रहा है निकालने के लिए वाट लिख देंगे, ए थ्री भी हमारे पास खाली स्थान दिया गया है तो इसे भी वाट लिख देंगे, और ए फोर दिया गया है नौ पूर्णांक एक बटे दो, ठीक है। इसे हम अथी में बदल, भिन्न ये पूर्णांक में है, इसे भिन्न में बदल देंगे तो ये हो जाएगा नौ दूना अठारह एक उन्नीस बटे दो, ठीक है, उन्नीस बटे दो, ये दो है, ठीक है। तो हमें देखिए ए फोर दिया गया है, ठीक है, और ए वन दिया गया है, तो ए फोर को हम क्या लिख सकते हैं, ए फोर को ए प्लस थ्री डी लिख सकते हैं, ठीक है। और ए फोर का मान कितना दिया गया है, उन्नीस बटे दो, उन्नीस बटे दो बराबर ए का मान कितना है, फाइव प्लस थ्री डी, ठीक है। अब देखिए इस फाइव को इस साइड लाएंगे, प्लस में है तो माइनस में आ जाएगा, ninety by two minus five, कुछ नहीं बट्टे में तो एक लिख देंगे। यहाँ पे हमें इसका भिन्न का घटाव बनाना है, तो देखिए एक और दो का एलसीएम दो हो जाएगा, ठीक है। दो में दो से भाग देंगे तो एक, और एक को नौ उन्नीस से गुना करेंगे तो उन्नीस ही आएगा, माइनस दो में एक से भाग देंगे तो दो, और दो को पाँच से गुना करेंगे तो दस, ठीक है। ये यहाँ पे बराबर का हो जाएगा, यहाँ भी थ्री डी और यहाँ भी हो जाएगा थ्री डी, ठीक है, बराबर उन्नीस में से दस जाएगा तो नौ बटे दो, ठीक है, बराबर थ्री डी, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, यहाँ से निकल जाएगा डी का मान, ठीक है। तो लिखेंगे डी बराबर, डी बराबर नौ बटे दो, और ये इधर गुना में है तो भाग में आएगा, और भाग को हम गुना में चेंज करेंगे तो ये बट्टे में आ जाएगा, ठीक है, एक बटे तीन हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए तीन और नौ कैंसिल हो जाएगा तीन बार में, ये हो जाएगा तीन एक का तीन और ये एक बार में तो आ जाएगा तीन बटा दो, ठीक है। डी का वैल्यू कितना आ जाएगा, तीन बटे दो लिखेंगे, इसलिए चूँकि डी बराबर तीन बटे दो, ठीक है। इसे हम घेर देंगे क्योंकि इसका हमें काम है, आप अपने बुक कॉपी में घेर भी सकते हैं और नहीं भी घेर सकते हैं, ठीक है। अब हमें मान किसका निकालना है, पहले ए टू का, देख लीजिए यहाँ पे ए टू का निकालना है, फिर ए थ्री निकालना है। हमें डी है पता और ए भी पता है, ठीक है, तो निकल जाएगा। तो देखिए ए टू बराबर क्या होता है, ए प्लस डी, और ए का मान कितना है फाइव प्लस डी का वैल्यू है थ्री बाय टू, बट्टे में कुछ नहीं तो वन मान लेंगे और इसका एलसीएम निकाल जोड़ बना लेंगे। तो देखिए एक और दो का क्या हो जाएगा एलसीएम दो हो जाएगा, दो में एक से भाग देंगे तो दो, और दो को पाँच से गुना करेंगे दस, प्लस दो में दो से भाग देंगे तो एक, और एक को तीन से गुना करेंगे तो तीन ही आएगा। तो ये हो जाएगा तेरह बटे दो, दस तीन तेरह बटे दो। आप चाहे तो इसे पूर्णांक में बदल सकते हैं, छः दूना बारह, छः पूर्णांक एक बटे दो, ठीक है। यही हमारा पहला आंसर हो जाएगा।
आंसर नंबर फर्स्ट। और ए थ्री निकालना है, ए थ्री, ए थ्री बराबर क्या होता है, A plus two D, A plus two D. ठीक है, इसी तरह से निकालेंगे पाँच बटा एक plus two into three by two, ठीक है। तो टू टू कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे और बच जाएगा पाँच और प्लस का एक, तो प्लस का तीन, तो पाँच तीन हो जाएगा आठ, यही हो जाएगा आंसर। तो आइए खाली स्थान में भी हम भर देते हैं। हमारे पास पहला कितना निकला था, तेरह बटे दो या छः पूर्णांक एक बटे दो, तो छः पूर्णांक एक बटे दो निकालेंगे, लिख देंगे। और यहाँ पे निकला था आठ, ठीक है। अब चलिए पर भाग संख्या चार की ओर चलते हैं। भाग संख्या चार दिया गया माइनस फोर और फिर डब्बा फिर डब्बा फिर डब्बा फिर डब्बा, यानी कि A two, A three, A four और ए फाइव निकलना, ए सिक्स दिया गया है, ठीक है। तो आइए इसे लिख लेते हैं पहले। तो भाग संख्या चार को हम प्रश्न में लिख लिया है, चार प्रश्न लिख लिया है, इसे सॉल्व कर लेंगे। देखिए ये पूरा ही बहुत ही आसान प्रश्न है, आप ध्यान से देखिएगा केवल, ठीक है। लिखेंगे दिया गया है, दिया गया है। तो देखिए दिया क्या गया है, ए वन बराबर दिया गया है माइनस का फोर और ए सिक्स बराबर दिया गया है सिक्स, ठीक है। और हमें A two, A three, A four, A two, A three, A four और ए फाइव निकालना है। तो लिखेंगे ए टू बराबर बराबर वाट, ए थ्री बराबर वाट और ए फोर बराबर वाट, ए फाइव बराबर वाट, ठीक है। इतना हमें निकालना है, ठीक है। तो आइए पहले जो दिया गया है इससे चलते हैं। तो देखिए ए सिक्स पहले दिया गया है, तो ए सिक्स बराबर क्या हो जाएगा, ए प्लस फाइव डी, ठीक है। देखिए ए सिक्स का मान कितना दिया गया है, सिक्स दिया गया है, यानी कि छः दिया गया है, और ए का मान माइनस का चार है प्लस पाँच इंटू डी, ठीक है। तो देखिए ये माइनस के चार को इस ला लेंगे, ठीक है। तो छः प्लस ये माइनस में है तो प्लस में आ जाएगा बराबर फाइव डी, ठीक है। देखिए छः में चार जोड़ेंगे दस बराबर फाइव डी, तो डी बराबर क्या हो जाएगा, डी बराबर हो जाएगा दस बटे पाँच, ये कट जाएगा तो आ जाएगा दो, ठीक है। तो लिखेंगे चूंकि डी बराबर दो, ठीक है। तो देखिए डी का मान पता है, ए का मान पता है, तो हम निकाल सकते हैं A two, A three, A four, A five, six, seven अनंत तक निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पहला क्या मांग रहा है, ए टू मांग रहा है, तो ए टू, ए टू बराबर क्या हो जाएगा, ए टू बराबर होता है ए प्लस डी, ए का मान कितना है माइनस का चार प्लस दो का, डी का मान कितना है दो, तो देखिए माइनस प्लस, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस का दो, ठीक है। ये हो जाएगा ए टू बराबर, ठीक है। तो ए टू बराबर लिख देते हैं यहाँ पे माइनस का दो, ठीक है। अब ए थ्री निकालना है, तो A plus two D, A का मान है minus four plus two into D का मान भी टू है, ठीक है। तो देखिए माइनस चार और प्लस का चार कैंसिल हो जाएगा तो ये आ जाएगा जीरो, ठीक है। इसमें जीरो लिख देंगे। इसी तरह से ए फोर बराबर हो जाएगा A plus three D, A का मान कितना है माइनस का चार प्लस थ्री इंटू टू, देखिए माइनस फोर प्लस तीन दुना छः, तो माइनस प्लस हो जाएगा माइनस, और छः में से चार गया तो दो, यहाँ पे दो आ जाएगा तो दो लिख देंगे। इस तरह से ए फाइव निकाल लेंगे। ए फाइव क्या हो जाएगा, A plus four D, A का मान है minus four plus four into D का मान टू, माइनस फोर प्लस चार दूनी आठ, ठीक है, चार दूनी आठ हो जाएगा। और यहाँ पे आठ में से चार गया तो कितना बचेगा, चार बचेगा, ठीक है। यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर, यहाँ पे लिख देंगे चार, ठीक है, आंसर, ठीक है। अब चलिए भाग संख्या पाँच की ओर चलते हैं। भाग संख्या चार हमने देख लिए हैं। भाग संख्या पाँच है खाली स्थान अड़तीस, यानी कि ए टू दिया गया है, ए वन नहीं दिया गया है। ए थ्री निकालना है, ए फोर निकालना है, ए फाइव निकालना है और ए सिक्स बराबर माइनस का बाईस दिया गया। तो आइए इसे हम लिख लेते हैं प्रश्न को। पर संख्या भाग संख्या पाँच में जो दिया गया है हमने उसे लिख लिया है, ठीक है। आइए इसे सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व लिखेंगे दिया गया है, दिया गया है, ठीक है। क्या दिया गया है, तो ए टू बराबर दिया गया है अड़तीस, ए सिक्स बराबर दिया गया है माइनस का बाईस, ठीक है। और ए वन बराबर दिया, ए वन निकालने के लिए बोल रहा है, ए थ्री भी निकालने के लिए बोल रहा है, ए फोर भी निकालने के लिए बोल रहा है और ए फाइव भी निकालने के लिए बोल रहा है, ठीक है। तो देखिए जो दिया गया है उसी से चलेंगे, तो ए सिक्स बराबर चलेंगे, ए सिक्स बराबर क्या हो जाएगा, ए प्लस फाइव डी, ठीक है। और ए का मान कितना, ए सिक्स का मान कितना दिया गया है, माइनस का बाईस, बराबर क्या हो जाएगा, ए प्लस फाइव डी। ये क्या हो जाएगा हमारा समीकरण एक, ठीक है। और यहाँ पे ए टू दिया गया है, ए टू को क्या लिख सकते हैं, ए टू बराबर लिख सकते हैं ए प्लस डी, और ए टू का मान अड़तीस दिया गया है। आप इसे इस साइड भी लिख सकते हैं या इस साइड भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। इसे हम समीकरण दो लिख लेते हैं। आप समीकरण दो में से समीकरण एक को घटा देंगे, ठीक है। तो लिखेंगे समीकरण, यहाँ पे लिख देते हैं अब समीकरण दो माइनस समीकरण एक, ठीक है। दो कितना है, समीकरण दो कितना है, ए टू बराबर है ए प्लस डी बराबर अड़तीस, ठीक है। और एक है समीकरण एक है ए प्लस फाइव डी बराबर माइनस का बाईस, ठीक है। देखिए यहाँ पे प्लस है तो माइनस, यहाँ भी प्लस है तो माइनस, और यहाँ पर माइनस है तो प्लस, ये ए ए कैंसिल हो जाएगा माइनस प्लस, और यहाँ पे पाँच माइनस का चार पाँच डी है और प्लस का एक डी है तो घट जाएगा, तो माइनस का चार डी बचेगा बराबर। यहाँ पे देखिए माइनस प्लस का बाईस है और प्लस का अड़तीस है, दोनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा आठ दो दस के जीरो हाथ में एक, तीन दो पाँच एक छः, साठ हो जाएगा। और माइनस फोर बराबर माइनस फोर यहाँ पे डी बराबर लिखेंगे हम, डी बराबर साठ बटे माइनस फोर, माइनस नीचे में नहीं लिखा जाता है इसलिए लिखेंगे माइनस साठ बटे फोर, और इसको काटेंगे तो ये आ जाएगा पंद्रह, तो लिखेंगे डी बराबर माइनस पंद्रह, ठीक है।
तो डी का मान निकल गया है माइनस पंद्रह। तो अब हम ए का मान निकालेंगे। देखिए जब डी, डी दिया रहे और ए का मान हमें निकालना होगा तो हमें, और यहाँ पे ए टू भी दिया गया है तो हमें ए बराबर निकालना है, ए बराबर लिखना है ए टू माइनस डी, ठीक है। तो ए टू का मान कितना दिया गया है, अड़तीस दिया गया है, माइनस अड़तीस दिया गया, और माइनस कितना करेंगे डी को, तो डी का मान माइनस का पंद्रह दिया गया है, तो अड़तीस और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस का पंद्रह, तो आठ पाँच तेरह का तीन हाथ में एक, तीन एक चार एक पाँच हो जाएगा, तिरपन हो जाएगा इसका आंसर ए वन का मान, ठीक है। तो ए टू, अब हमें ए टू दिया गया है, ए थ्री निकालना है। ए थ्री बराबर क्या हो जाएगा, ए प्लस टू डी। तो देखिए ए का मान कितना निकल गया है, तिरपन, तिरपन प्लस टू इंटू डी का मान कितना है, माइनस का पंद्रह दिया गया है यहाँ पे। तो देखिए तिरपन और यहाँ पे देखिए पंद्रह दूना तीस, माइनस का तीस हो जाएगा, तो माइनस तीस करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पे तिरपन है, तिरपन है, ठीक है, तिरपन में से तीस को घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, तेईस हो जाएगा, ठीक है। ये भी हमारा एक आंसर आ गया। फिर ए थ्री निकल गया, ए फोर निकालेंगे, ए फोर, ए फोर बराबर क्या हो जाएगा, A plus three D. A का मान कितना है, तिरपन प्लस थ्री इंटू डी का मान है माइनस का पंद्रह, तो ये हो जाएगा तिरपन माइनस पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, तो तिरपन में से पैंतालीस जाएगा तो कितना बचेगा, आठ, ठीक है। इसी तरह से ए फाइव निकालेंगे, ए बड़ा A plus four D, A का मान कितना है, तिरपन प्लस फोर इंटू डी का मान है माइनस का पंद्रह, तो देखिए तिरपन पंद्रह चौके साठ, तो हो जाएगा माइनस का साठ, तो देखिए ति-, साठ में से तिरपन गया तो बचेगा माइनस का सात, यही सब क्या हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। तो आइए खाली स्थान में भी इसे हम पुट कर देते हैं। पहला निकला है तिरपन, ए वन, ए टू दिया गया है और ए थ्री हमारा निकला है, कितना निकला है ट्वेंटी थ्री, ए फोर निकला है एट और ए, ए फाइव निकला है माइनस का सेवन, ठीक है। तो हमने यहाँ पे पुट कर दिया है। इसी तरह से भाग संख्या पाँच भी सॉल्व हो गया। अब इसमें कोई भी भाग नहीं दिया है। आई होप कि आप सभी को सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी भी प्रकार का डाउट हो तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।